आप सभी को हमारी तरफ से भैया दूज की बहुत बहुत शुभकामनाएं। चलिए शुरू करते हैं भैया दूज की कहानी। एक गांव में एक बहुत ही बुजुर्ग महिला रहती थी। उसका एक बेटा था और एक बेटी। बुजुर्ग महिला ने अपनी बेटी की शादी कर दी थी। एक दिन जब भाई दूज का त्योहार आया तो उस बुजुर्ग महिला के बेटे ने कहा कि माँ, मैं भी अपनी बहन के घर जाकर टीका करवा कर आऊंगा। इस पर उसकी माँ ने कहा, बेटा, हम लोग तो बहुत गरीब हैं, तुम टीका करवाने के बाद अपनी बहन को क्या दोगे? लेकिन उस बुजुर्ग महिला के बेटे ने जिद करके अपनी बहन के घर जाने के लिए अपनी माँ को मना लिया। तब उसकी माँ ने सोचा कि मैं अपनी बेटी के लिए क्या भिजवाऊं, तो उसने एक कपास की गठड़ी बांध दी और थोड़ी सी गुड़ की भेली हंडिया में दे दी। फिर वह भाई अपनी माँ की आज्ञा लेकर अपनी बहन के घर निकल पड़ा। जैसे ही वह थोड़ी दूर पहुंचा तब उसको एक बहुत ही गहरी नदी मिली। वह उसे कहने लगी कि मैं तुम्हें अपने पानी में डुबोकर मार दूंगी, क्योंकि मैं तुम्हारा काल हूँ। जिसके बाद वह भाई उस नदी से कहता है कि तुम मुझे थोड़ी देर की मोहलत दे दो, मैं अपनी बहन के घर टीका करवाने जा रहा हूँ। जब मैं वहां से वापस आऊंगा तब तुम मुझे मार देना। जिसके बाद वह नदी भाई को आगे जाने के लिए रास्ता दे देती है। अब भाई आगे बढ़ता है तो कुछ दूर पहुंचकर उसको एक सांप मिलता है। भाई उस सांप से भी यही कह देता है कि अभी मैं अपनी बहन से टीका करवाने जा रहा हूँ, जब मैं लौट कर आऊंगा तब तुम मुझे मार देना। इस पर सांप भी भाई को रास्ता दे देता है। फिर वह भाई आगे की ओर चल देता है। थोड़ी दूर पहुंचने के बाद उसको एक शेर मिलता है जो कहता है, मैं तुम्हें खा जाऊंगा। इसके बाद वह भाई शेर से कहता है कि अभी नहीं, मैं अभी अपनी बहन के पास टीका करवाने जा रहा हूँ, जब मैं लौट कर आऊंगा तब तुम मुझे खा लेना। फिर वह भाई को रास्ता दे देता है। थोड़ी ही देर में भाई अपनी बहन के घर पहुंच जाता है। जब वह अपनी बहन के घर पहुंचता है तो घर के बाहर से आवाज लगाता है, लेकिन घर के अंदर उसकी बहन सूत कात रही होती है। सूत काटते वक्त उसका धागा टूट जाता है।
और वहां के लोगों की यह मान्यता थी कि अगर सूत काटते वक्त धागा टूट जाए तो बाहर कोई भी बुला रहा हो और वह बिना आवाज करे और बिना धागे को जोड़े चली जाए तो वह व्यक्ति मर जाएगा। तो उसकी बहन बिना आवाज किए धागा जोड़ने लगती है, लेकिन जब भाई के आवाज लगाने पर भी उसकी बहन नहीं आती है तो वह वहां से जाने लगता है। तभी उसकी बहन उस धागे को जोड़कर तुरंत अपने भाई के पास जाकर उसको रोकती है और अपने भाई को घर ले जाती है। बहन अपने पड़ोसन के पास जाती है और उससे पूछती है कि भाई दूज के दिन क्या बनाया जाता है। तब वह महिला उसको बताती है कि तुम तेल से अपने चूल्हे को लीपो और घी में चावल पकाओ। वह घर आकर ऐसे ही करती है, लेकिन ना तो उसका चूल्हा सूखता है और ना ही चावल पकता है। तभी उसका भाई उससे कहता है कि बहन मुझे बहुत जोरों से भूख लगी है, लेकिन उसकी बहन पड़ोस की महिला की बातों में आकर काम कर रही होती है। जब उसका भाई रसोई में जाकर देखता है तो वह अपनी बहन से कहता है कि तुम बहुत भोली हो, जिसके कारण तुमको लोग पागल बना देते हैं। तुमने कभी घी में चावल पकते हुए देखा है या तेल में कभी चूल्हे को लीपा जाता है? तुम गोबर से चूल्हे को लीपो और पानी में चावल को पकाओ। वह बहन अपने भाई की बात मानकर वही करती है जैसे उसका भाई करने के लिए बोलता है, और वह खाना बनाकर अपने भाई को खिलाती है। खाना खिलाने के बाद वह अपने भाई को टीका कर देती है। जब उसका भाई अगले दिन वापस अपने घर जाने के लिए कहता है, तब उसकी बहन अपने भाई के लिए रास्ते में ले जाने के लिए कुछ लड्डू बना देती है कि इनको रास्ते में भूख लगेगी तो खा लेना, और उसमें से कुछ लड्डू अपने बच्चों के लिए बचा लेती है। जैसे ही उसका भाई चला जाता है तो बहन के बच्चे लड्डू खाने के लिए जिद करने लगते हैं, तो वह अपने बच्चों को लड्डू देने लगती है तो देखती है कि लड्डू नीले हो रहे हैं। अब बहन लड्डू के नीले होने का कारण ढूंढती है। तब उसे पता चलता है कि सुबह सुबह जो लड्डू बनाने के लिए बेसन पीसा गया था उसमें बेसन के साथ एक सांप पिस गया था। इसको देखकर वह बहुत दुखी होती है और तुरंत अपने भाई के पीछे भागती है। रास्ते में कुछ दूर चलने के बाद उसका भाई उसको मिल जाता है।
तब वह बहन पूछती है कि भाई तूने लड्डू तो नहीं खाया? उसका भाई कहता है नहीं, और तभी वह अपने भाई को सारी बात बता देती है। लेकिन तभी उसका भाई कहता है, तूने मेरी जान आज तो बचा ली, लेकिन तुम मेरी जान कब तक बचाओगी? अपनी बहन को अपने साथ हुए रास्ते में सभी चीजों के बारे में बता देता है। उसकी बहन अपने भाई को अकेले नहीं जाने देती है और उसके साथ जाने के लिए कहती है। उसका भाई अपनी बहन को साथ लाने के लिए मना कर देता है, लेकिन उसकी बहन जिद करती है तो वह मान जाता है और तब वह दोनों चल देते हैं। और कुछ दूर चलने के बाद वह बहन बोलती है, भाई मुझे बहुत जोर से प्यास लगी है। उसका भाई कहता है कि यहीं पास में एक तालाब है, रुको मैं तुम्हारे लिए जल लेकर आता हूँ। वह अपने भाई को तालाब के पास नहीं जाने देती, वह स्वयं ही अकेले तालाब के पास जाती है। जब वह तालाब के पास पहुंचती है तब उसको एक बुजुर्ग महिला मिलती है। वह बुजुर्ग महिला को तालाब के पास देखकर उससे पूछती है कि आप कौन हैं? जब वह महिला बताती है कि मैं एक भाई का इंतजार कर रही हूँ, उसकी बहन ने एक सांप को मारा है जिसके कारण मैं उसका काल बनकर बैठी हूँ। उसकी बहन उस बुजुर्ग महिला से अपने भाई की जान बचाने का उपाय पूछती है। तभी वह बुजुर्ग महिला उससे कहती है, तुम अपने भाई को खूब गालियां दो और जब तक उसकी शादी ना हो जाए तब तक सारी घात टाल दो, तो तुम्हारे भाई की जान बच सकती है। वह बहन तुरंत वापस जाकर अपने घर से एक मांस का टुकड़ा, एक चुन्नी और एक कटोरी में थोड़ा सा दूध लेकर अपने भाई के पास आती है और उससे कहती है, चलो। वह दोनों बहन भाई चल देते हैं और थोड़ी दूर चलने के पश्चात उन्हें वही शेर मिलता है जिसने उसके भाई को मारने के लिए पहले भी रोका था। जैसे ही वह शेर उसके भाई को मारने के लिए आगे बढ़ता है तब उसकी बहन शेर को एक मांस का टुकड़ा खाने के लिए दे देती है, जिससे शेर उस मांस के टुकड़े को खाने लगता है और वहां से वह दोनों आगे चल देते हैं। थोड़ी दूर चलने के पश्चात वही सांप मिलता है जो उसके भाई को खाने के लिए पहले आया था। तो वह सांप को अपने साथ लाई हुई एक कटोरी में दूध को सांप के आगे रख देती है, जिससे सांप दूध पीने लगता है और वह लोग आगे की ओर चलने लगते हैं। आगे जब नदी के पास पहुंचते हैं तब उसकी बहन नदी को एक चुनरी देती है, जिससे नदी प्रसन्न होकर उसको आगे जाने का रास्ता दे देती है और थोड़ी देर पश्चात वह लोग अपने घर पहुंच जाते हैं। घर पहुंचकर उसकी माँ अपने दोनों बच्चों को देखकर बहुत खुश होती है, लेकिन उसकी बहन अपने भाई को गालियां देना शुरू कर देती है। यह देखकर माँ बेटे दोनों आश्चर्यचकित हो जाते हैं। थोड़े दिन बाद भाई की शादी तय हो गई। जब भाई को सेहरा पहनाने लगे तो वह बोली, इसको क्यों सेहरा पहना रहे हो, सेहरा तो मैं पहनूंगी, और अपने भाई को गालियां देने लगती है। सब लोग परेशान होकर सेहरा उसकी बहन को पहना देते हैं। बहन ने देखा कि उसमें कलंगी की जगह सांप का बच्चा था। बहन ने उसे निकालकर फेंक दिया। अब जब भाई घोड़ी पर चढ़ने लगा तो बहन फिर से बोली, यह घोड़ी पर क्यों चढ़ेगा, घोड़ी पर तो मैं बैठूंगी, और फिर से गालियां देने लगी। सब लोग बहुत परेशान हो गए। सब ने उसे घोड़ी पर भी चढ़ा दिया। जब बारात चलने लगी तो बहन बोली कि यह दरवाजे से नहीं निकलेगा, यह तो पीछे के रास्ते से जाएगा, दरवाजे से तो मैं निकलूंगी। जब वह दरवाजे के नीचे से जा रही थी तो अचानक से दरवाजा गिरने लगा। बहन ने एक ईंट उठाकर अपनी चुनरी में रख ली। दरवाजा वहीं की वहीं रुक गया। सब लोगों को बड़ा आश्चर्य हुआ। रास्ते में एक जगह बारात रुकी तो भाई को पीपल के पेड़ के नीचे खड़ा कर दिया। बहन कहने लगी, ये क्यों छाव में खड़ा होगा, यह तो धूप में खड़ा होगा, छाव में तो मैं खड़ी होंगी। जैसे ही वह पेड़ के नीचे खड़ी हुई, पेड़ गिरने लगा। बहन ने एक पत्ता तोड़कर अपनी चुनरी में रख लिया। पेड़ वहीं का वहीं रुक गया। अब तो सबको विश्वास हो गया कि यह बावली नहीं है, यह तो कोई जादू टोना सीख कर आई है जो बार बार अपने भाई की रक्षा कर रही है। जब फेरों का समय आया तो वह एक हांडी लेकर अपने भाई के पीछे बैठ गई और उसने उसकी जूती में सांप देखकर उस जूती को हंडी में डालकर रख लिया और इस तरह से उसने अपने भाई की जान बचा ली। अब उसके भाई की शादी हो जाती है और दुल्हन घर में आ जाती है तो वह सभी को सच बता देती है कि वह ऐसा क्यों कर रही थी, जिससे सभी लोग उसकी बहन की प्रशंसा करने लगते हैं और उसका भाई भी अपनी बहन से बहुत खुश हो जाता है। माँ अपनी बेटी को खुशी से विदा करती है और बहन अपने घर वापस लौट जाती है। गणेश भगवान जी जैसे उसके भाई की रक्षा की, वैसे ही सभी के भाइयों की रक्षा करना।